बड़ी सिस्टर का अपने छोटी सिस्टर के फियांसे के साथ अफेर हो जाता है। ये दोनों एक दुसरे से बहुत प्यार करने लगे थे और एक दुसरे को छोड़ने के लिए रेडी नहीं थे। अगर इनोंने अपने अफेर को कंट्यूनू किया तो बहुत लोगों को अब आगे क्या होगा ये एन अफेर ये 1998 की कोरियन मुवी के एक्स्प्रेशन में हम जानेंगे। अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा। अब बिना किसी देरी के एक्स्प्रेशन स्टार्ट करते हैं। मुवी स्टार्ट होती है और हम अमारे दो मेन गारेक्टर को एरपोर्ट पर देखते हैं। लेडी का नाम था सुहून और आदमी का नाम था वूू। एक्च्वल में दोनों जीहून को ही लेने के लिए आये हुए थे पर एक दूसरे को पहचानते नहीं थे। जीहून ये सुयून की सिस्टर थी और वू की फियांसे। इन्होंने बहुत वेट किया पर जीहून पहुची ही नहीं। बाद में सुयून को कॉल करकर दो सुरी कहती है उसने का मुझे और कुछ काम आ गया एक मन मुझे और लगेगा। उसके पास आज एक गुड़ने उस थी उससे कहती है कि मैं एंगेश्ट हो चुकी हूँ। सुयून को भी है सुनकर बहुत अच्छा लगा। उसका जो फियांसे है कि सुयून जहां रहती वही रहता है मतलब सीयूल में है। यह न्यून सुयून ने अपने फादर को बताए। फादर जरा वरीड करते हैं कि वो लड़का कैसा होगा। क्या उनके बेटी का अच्छा हस्बन से कहा कि कीचन की वायरिंग खराब हो चुकी है पर हस्बन इस बारे में भूल चुका था। यह सीन रिप्रेजेंट करता है कि बहुत दिनों से हस्बन वाफ में प्रॉलम चल रहे है और उसके हस्बन ने इस बात को नूटी से नहीं किया। अगली दिन सुयून का ब बहुत ही स्टेबल है। उसने सुयून से कहा कि तुम बहुत यंग लगती हो तुम्हें बैटा है कोई भी बोल नहीं सकता। सुयून ने इस बास सिर्फ हस दिया। सुयून वू से कहती है कि शादी के बाद तुम्हें घर की जरूरत पड़ेगी तो इसी वज़े से अलग- इस इन्वम देखते हैं वू के फादर और सुयून के फादर ने भी शादी के लिए बात कर ली थी। अगली दिन वू और सुयून ने घर तुणने के लिए मिले। एक एजर ने उन्हें घर दिखाया पर बहुत ही कंजस्टेट था इन्हें पसंद नहीं आता। ये अगली कि एक अलग कंट्री में आना तुम्हें कैसा लगता है। वू कहता कि मैं स्लोली स्लोली एड्जेस कह रहा हूँ। उसने सुयून से बूचा क्या तुम कभी भी कही बाहर नहीं गई। सुयून कहती कि मेरा रूटिन बहुत ही फिक्स्ट है। मेरा हस्बर्ण मेरा बेटा इ क्या तुम अंदर कॉफी टी के लिए आना चाती हो पर सुयून उसे मना करकर चली जाती है। अगली दिन वू के फादर के कहने पर इन्हें और एक घर देखने के लिए जाना था। वू को एक घर पसंद निया था पर उसके फादर ने औरेट ये बाई कर लिया है। वो सु प्यून कहती हैं अगर हम लेक के पास नहीं जा सकते हैं तो लेक को तो यहां ले आ सकते हैं। वो फिर एक स्टूडियो में गई और एक बड़ा सा लेक का फोटो लेकर उसे गिव्ट दे देती हैं। कहती हैं मेरा तुमारे लेक वेडिंग प्रेसेंट। इसके बाद ये द इस सब चीज़े बहुत जादा ब्यूटिफुल थी। सुयून को इस सब सुनना बहुत ही अच्छा लग रहा था। कहती हैं कभी कभी आपको कोई चीज़े बहुत ही फिमिलियर लगती हैं। शायद वो अंजान हो। नेक सीन में सुयून अपने हजबन को कपड़े देने क के लिए उसके ऑफिस में आई हुई थी। उसका हजबन को एक प्रोजेक्ट पर काम करना है तो आजकर घर नहीं आ पाता। फिर से हम वो और सुयून को घर की शॉपिंग करता देखते हैं। अब इन दोनों में अच्छी फ्रेंडशिप हो गई थी। शाम में घुमते घु करकर करने के बाद स्यून को गिल्टी लगा कि वो के साथ कर रही है। वह किड़कर वापस पर यहाह से जाना था वो श.जून से फिसस़े चाई के लिए बूछता है तो फिन के साथ अर्डर आकी से और बार बारिश आ रही अब स्यून जब घर जा रही थी, तो वुने उसे किस कर लिया, अगली दिन से हुषे इग्नॉर करने लग गई थी, तो वू डारेक्टली स्यून से हस्बंड से मिलकर आता है, आज रादे सब मिलकर डिनर करने वाले थे, टीनर के वक वो ने सुयून के हजबन से पूछा तुम दोनों कैसे मिले थे हजबन कहता है सुयून को देखते ही मुझे प्यार हो गया था मैं हमेशा उसका पीछा करने लगया और एक दिन उसने मुझे से बात की और वो बहुत ही अमेजिंग थी इसके बाद स्लोली स्लोली उन दोनों में प्यार हो गया था वो इन हजबन से बुछता है क्या तुम खुश हो हजबन कहता है कि खुशी क्या होती है उसने फिश टाइंग दिखा है और हो कहता है इस टाइंग के फिश को वाम वाटर मिलता है खाने के लिए भी सब कुछ मिल जाता है उन्हें काम करने की जरूरत नहीं वड़ती है इसे एक खुश ही कहते है इस फिज टांग के बीचे हम स्यून को भी देख सकते है ये मूवी का कहने का तरीका था कि स्यून का हजबन भी उसे इसी तरीके से देखता है क्यों खुश है क्योंकि उसे सब कुछ मिल रहा है वू को छोड़ने के लिए लिफ्ट में सुयून उसके साथ आए वो उसे पकड़ लेता है कहता है कल रात के लिए मैं सौरी बोलने के लिए आया हुआ था पर मैं सौरी नहीं हूँ सुयून कहती कि हम दोने नहीं कर सकते हैं वू को छोड़कर वो उपर आई पर वो उसे फिर से कॉल करता है कहता है कि जब तक तुम नीजे नहीं आती तुम यहां से नहीं जाओंगा सुयून ने वू को इगनोर करने की कुशिश की बहुत जाद रात होके उसके लिए वरीड थी तो नीचे जाकर देख आती है तो वू अब भी उसका वेट कर रहा था सुयून बुशती है कि तुम्हें सब कर क्यों रहे हो वू ने कहा तुम्हें उस घर साथ में के साथ देखना यह मुझे बहुत गलत लगा क्या तुम उसके साथ खुश हो क्या तुम उससे प्यार करती हो सुयून कहती कि वो मुझे से प्यार करता है सुयून ने वू को समझाने की कुशिश की कि हम दोनों में बहुत जादा age difference है वो कहता है कि तुम में मुझे लाइक करती हो ये सब बात करने के बाद वू यहां से चला गया अगली दिन सुयून ने वू के वर्क प्लेस पर कॉल किया पर आज वो भी माट था इस वज़े से उसने चुट्टी ले ली थी सुयून वरी रोकर फिर उसके घर बर पहुच जाती है वू जब अपने नीन से जागा तो सुयून उसके पास थी वो उसे किस कर लेता है और इसके बाद दोनों इंटिमेट हो गए नेकसिन में हम देखते है सुयून का बेटा उसके ट्रीब से वापस आ गया था रात में जब उसका बेटा सोच आता है इसके बाद वो वू के पास आती है वू पास के गेमिंग कैफे में खेल रहा था सुयून भी उसके पास आये तो उसे भी गेम्स खेलना सिखाता है यहाँ पर कोई भी नहीं था तो इस दोनों यही पर इंटिमेट हो जाते है अब एक दूसरे से हमेशा मिलने लग गए थे एक दूसरे की कमपनी बहुत अच्छे से एंजॉय करते है एक दिन जब एक साथ है तो सुयून के हस्बन की कलीक ने देख लेती है उसने इन दोनों से बात की और उसे पता चल गया था इन दोनों में चल क्या रहा है वू को आजकल लगने लग गया था इस सुयून फेसे घर वापस जाए ही न उसी के साथ हमेशा रहे आजकल सुयून जिस तरीके से बिहेव कर रही थी ये सब देख कर उसके हस्बन को उस पर शक आ जाता है उसने उसका मूबाइल चेक किया तो वू का नमबर डायल किया हुआ था वो इस सब बात से बहुत परेशान हो गया था ओफिस में काम करते वक्त उसकी कलिक ने उसे लंज के लिए पूछा इनके बास ब्रेक था ये जा सकते थे पर हस्बन उसे मना कर देता है वो अपने फ्रेंड के साथ कोई भी तरीकी की अलग रिलेशन्शिप क्रियेट करने के लिए रेडी नहीं था उसकी एक दू दिनों के लिए कॉनफरेंस थी तो सुयून को टाइम मिला तो वो के साथ एक अलग प्लेस पर एक घुमने के लिए जाते है घुमते घुमते सुयून को ज़रा फीवर आ गया था तो वो उसका खैल रखता है सुयून जो भी करती है इस वज़े इससे बहुत गिल्टी लगता है वो हमेशा इसके बारे में सोचती रहती है पर वो ने कहा कि सिर्फ रिलाक्स करो सब कुछ ठीक हो जाएगा नेकसिन में सुयून ने वो की नोटबुक नोटीस की जहाँ पर कुछ डिटेल्स लिखी हुई थी सुयून उसे बुछती है कि यह सब क्या है क्या कोई एरपोर्ट से आने वाला है क्या मेरी सिस्टर है वो कहता है कि हाँ यहाँ पर एक डूडल भी बना हुआ था तो सुयून कहती है तुम मेरी सिस्टर के साथ बहुत टाइम तक फोन पर थे सुयून को बहुत बुरा लगता है और वहाँ से चली जाती है आज राज सुयून का हस्बन अपनी फ्रेंड के साथ था उसे कहता है कि आज राज में तुमारे घर पर रुख सकता हूँ उसकी फ्रेंड कहती है कि हमारी 20 सार की रिलिशन्शिप है आज तुमें लोनली लग रहा है इस वज़े से हम इसे तोड नहीं सकते है फ्रेंड ने उसे पूछा कि तुमारी वाइफ कैसी है हस्बन को लगता है कि उसकी फ्रेंड को उसकी वाइफ के बारे में सब कुछ पता है जो एक्च्छल में उसे पता था अब एक दो दिनों में सुयून की सिस्टर जीहून यहाँ पर पहुच चुकी थी यह सब जाकर उनके फादर से मिल कर आ दिया फादर ने वू और जीहून का हाथ एक दुसरे के हाथों में दिया कहा कि मेरी बेटी का अच्छे से ख्याल रखना रात में फिर सिलेबरेट करने के विए सुयून और उसका हस्बन वू और जीहून यह सब रेस्टाउन में डिनर के लिए आ है सुयून का हस्बन जीहून से कहता है कि तुम्हें लगता होगा कि शादी के बाद भी रोमैंस कंटीनू रहेगा पर स्लोली स्लोली ये फेड होता जाता है जिहुन कहती है कि मुझे इस तरीके से सोचना अच्छा नहीं लगता हमेशा लाइफ में रोमाइस तो होना ही चाहिए टेबल पर ही वो स्मोकिंग करने लग गया जो जिहुन को अच्छा नहीं लगता क्योंकि उसने बहुत पहले ही आदत छोड़ दी थी तोछल्दी से चला जाता है जिहुन से कहती है इसके बाद हम तीनों मिलकर कुछ एंजोय कर सकते है पस सुहुन ने कहा कि घर पर मेरा बेटा अकेला है वो भी इस बात पर गुस्सा हो जाता है कहता है का अब तुम्हे अपने बेटे का ख्याल आ रहा है इसका indirect मतलब यह था कि affair करने से पहले उसने उसके बारे में क्यों नहीं सोचा यह बहुत ही disrespectful हो गया तो जीहून वू पर बहुत ही जादा चिर जाती है घर आते वो वू ने जून से कहा कि अब मैं तुमसे शाती नहीं कर सकता जीहून इस बात को जादा seriously लेती नहीं अगली दिन जब वो स्यून से मिली तो उसे एबात बता देती है कहती है शायद वो जारा डर रहा होगा यह actually normal होता है इसके बाद यह wedding dress लेने के लिए गए हुए थे इन्हें कौल आता है उनके फादर की हलत बहुत ज़्यादा खराब थी सारे लोग फादर से मिल लेते है बहुत रात हो गई थी पर फिर भी स्यून फादर के पास ही रूखी उन से कहती है कि आपने मुझे एक बार खहा था कि आप जिससे प्यार करते हो उसे कभी भी जाने मत देना शायद आपकी लाइफ में भी कोई था जिसे आपने जाने दिया और आप आज भी पच्टावा करते हो आपके इस फाइनल मुमेंट में आपसे प्यार करने वाला कोई भी नहीं है मुझे लाइफ में लगा था जिस प्यार को आप पा ना सको ये बहुत जादा हर्ट फूल होता है हॉस्पिटल में वो सुयून से मिलने के लिए आया उसे गहता है मैं तुम्हारे बिना रह नहीं सकता सुयून कहती कि हमें ये सब बन कर देना चाहिए पर वो मानने के लिए रेडी नहीं था वो गहता है कि अगर तुम्हारे पास रहने के लिए मुझे जियून से शादी भी करनी पड़ी तो ये भी करने के लिए मैं रेडी हूँ सुयून कहती कि इस सब बहुत गलत है हमने उसे अल्रेडी हर्ट किया हम और उसे हर्ट नहीं कर सकते नेकसीन में देखते कि जियून और सुयून ने दोनों घर की पैकिंग कर रहे थे तब जियून ने सुयून से कहा कि अब हम दोनों शादी नहीं करने वाले हम दोनों अमेरिका जाएंगे और फिर आगे क्या करना हैं figure out करेंगे एक दिन Siyoon के बेटे की school में match थी उसे वहाँ पर भी वुने call किया खहता है कि हम दोनों को मिलना चाहिए फिर वो directly school में ही आ जाता है वही पर उसके साथ वो intimate हो गया वो उसे कहता है कि हम दोनों के हाथ से दूर चले जाना चाहिए मुझे पता है कि तुम मना करोगी तुमारी सिस्टर, तुमारे हजबन, तुमारे बेटे को तुम नहीं छोड़ सकती सुयून इस पर हा कहती है सुयून कहती कि नहीं छोड़ सकती है वो ने का क्या तुम सचमूश में मुझे फिर से मिले बिना एप पूरी लाइफ जी सकती हो तुम बिना प्यार की बुड़ी हो जाओगी जब तुम आखरी सास लो की मेरे जैसे प्यार करने वाला तुम्हारे पास कोई भी नहीं होगा आज तक सुयून ने वूसे I love you नहीं कहा था तुम कहता है कि प्लीज मुझे I love you कहो सुयून उसे कुछ भी नहीं बोलती नेक सिन में वो जीून से मिलकर उसे प्रॉपरली ब्रेक अप कर लेता है अब वो अकेला USA जाने वाला था गर पर सुयून ने भी अपने हस्बन से कहा कि अप में तुम्हारे साथ नहीं रह सकती हस्बन बहुत जाता गुस्सा हो गया कहता है तुम्हें अपने सिस्टर के बारे में एक बात सोचना चाहिए था सिस्टर भी घर पर भोज गई थी और ये सब बाते सुन लेती है वो सियून पर बहुत जादा गुस्सा आओ गई कहती है आज से तुम में और मुझ में कोई भी रिलेशन्शिप नहीं है इसके बाद हम सियून को एरपोर्ट पर देखते हैं उसने वो इनको भी I love you नहीं कहा था तो इन दोनों की फिर से बात नहीं हुई थी वो इनको जो प्लेज अच्छा लगता है यानि कि ब्राजिल वही जाकर रहना चाती थी इसका देखिट उसने बाई कर लिया वो भी इसी एरपोर्ट पर था वो अमेरिका जाने वाला था पर लास्ट मुमेंट पर अपना माइंड वो चेंज कर लेता है उसने भी ब्राजिल की फाइट ले ली मूवी के लास्ट सेन में ये दोनों प्लेज में मिल जाते हैं और इसी तरीके से इस मूवी का एंड हो जाता है हमारे दोनों एकरेक्टर रिलेशन्शिप में थे पर पर कभी भी उन्होंने प्यार को महसुस नहीं किया था एक दूसरे से मिलने की बाद ये चीज़ उन्होंने रियलाइस की जो भी उन्होंने किया ये सब अपने selfish लव की लिए इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको इस प्लेशन अचा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारे मुविज लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूई के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिये